हेलो दोस्तों, welcome करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं WAH SIMPLE, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। बिहार के स्कूली बच्चों को सरकार के तरफ से साइकिल के लिए और पोशाक के लिए और नैपकिन के लिए, ठीक है, जो बालिका है उनको नैपकिन के लिए पैसे दिए जाना है। कौन से काम है जो आपको 15 तारीख के अंदर करा लेना है, तब तो आपके बच्चे के खाते में पैसा आ जाएगा, वरना नहीं आएगा। और वीडियो की तरह आप इस वीडियो में भी नीचे लिख दीजिएगा भाई फेक वीडियो है तो आपका ही नुकसान होगा। इस वीडियो को आप देख सकते हैं 30,000 व्यू गया है। छठ त्योहार जो था उसके पहले पहले बहुत सारे लोगों के खाते में 3500 रुपया राशि आ गया, लेकिन कुछ मनचले, कुछ यहाँ पर निठल्ले टाइप के लोग थे जिन्होंने कमेंट करा कि सर आप जो है ऐसा वीडियो बनाते हैं कि सारा जानकारी आपका गलत रहता है, तो वो जो है योजना से वंचित रह गए, उनका 3500 रुपया नहीं आया भैया। अब वो वीडियो देख रहे हैं तो कोई फायदा नहीं है। कोरोना वाले टाइम में भी बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाया था, लेकिन 10 लाख से 12 लाख लोगों को हमने 1-1 हजार दिलाया था। चाहे cycle ka paisa हो, चाहे कोरोना काल का पैसा हो, चाहे जनधन का पैसा हो, चाहे सरकार के किसी भी स्कीम का पैसा हो, चाहे उद्यमी का 10 लाख लोन वाला हो, अभी सब पर हमने वीडियो बनाया है और बहुत सारे लोग लाभ लिए हैं। जो उद्यमी से ऑनलाइन किए थे और 10 लाख रुपए का लोन मिला, उन भाई साहब लोग भी एक नज़र नहीं आए नीचे कमेंट करने के लिए कि सर आप के वजह से हमने ऑनलाइन अप्लाई किया और हमें ये लोन प्राप्त हुआ। बहरहाल गाली देने सब आ जाते हैं, ये उनकी मानसिकता है, हमारी नहीं। हमारी मानसिकता आपको सरकार का जो भी बेनिफिट है, जो भी योजना है वो पहुंचाना है, बदले में आप गाली दो कोई दिक्कत नहीं भाई। सभी तरह के लोग हैं यहाँ पर, बोलते रहते हैं, उनका काम है बोलना। आइए आज के इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं 48 लाख बच्चे इस योजना से वंचित हो सकते हैं। 48 लाख बच्चे। फिर आप बाद में कहोगे सर जो आपने वीडियो बनाया कि cycle ka paisa मिलेगा इसी माह, साथ ही साथ यहाँ पर किशोरी स्वास्थ्य आदि योजनाओं के अंतर्गत बच्चों को राशि दी जाएगी और छात्रवृत्ति का प्रोत्साहन राशि भी मिलेगा यहाँ पर, तो हमारे बच्चे को तो नहीं मिला, आप फेक वीडियो बनाए थे। जानिए, समझिए, उसके बाद नीचे कमेंट करिए। 15 तारीख के अंदर अंदर तक आपको क्या करना है, मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर अपना डाटा एंट्री करा लेना है। डाटा एंट्री कराने का निर्देश सभी विद्यालय को दे दिया गया है कि वो जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं स्कूल में, सभी का डाटा मेधा सॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके अपलोड करें।
तो आपको अपने बच्चे का खाता अपडेट कर लेना है। अपडेट का मतलब कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका खाता ही बंद हो चुका है, पैसे न होने के कारण या लेन देन न करने के कारण या होल्ड लग जाने के कारण। तो उस खाता को सबसे पहले तो आप चालू करा लीजिए। चालू कराने के बाद आपको खाता संख्या, आधार संख्या जाकर अपने स्कूल में देना है और मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर उसको अपडेट करवाना है, ठीक है। और आप खुद से भी चेक कर सकते हैं पोर्टल के माध्यम से कि आपका जो वहां पर एंट्री है वो हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अगर आपका एंट्री हो चुका है, वहां पर जो आपका डेटा है, आपका अकाउंट नंबर है, तो आपके बच्चे के खाते में पैसा आएगा, अन्यथा नहीं आएगा। ये बात आप गांठ बांध लो। यहाँ पर साफ बताया गया 48 लाख बच्चे जो है योजना से वंचित हो सकते हैं, तो ये काम आपको करना है। इसी माह पैसे आने की बात कही गई है। अभी चलिए स्क्रीन पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके से आपको चेक करना है कि आपके बच्चे का नाम मेधा सॉफ्ट के वेबसाइट पर अपडेट है या फिर नहीं। दूसरा एक और अपडेट आपको बता दें, यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले अभी स्क्रीन पर लेकर चलेंगे आपको कि जिन लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किया था नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर, NSP पर, ठीक है, उनका जो स्कूल से फ़ोन आ रहा होगा कि हाँ भैया आप जो है आवेदन का प्रिंट और बोनाफाइड और आधार कार्ड, बैंक पासबुक की छायाप्रति स्कूल को जमा करें, ठीक है, वो वाला पैसा भी आएगा। तो जा कर के अपने बच्चे को ये काम कर लेना है। आजकल के बच्चे जो होते हैं ना, ये इन सब चीज़ों में उनका इंटरेस्ट नहीं होता है कि हाँ कौन सा योजना चल रहा है, कौन सा पैसा मिल रहा है, कहाँ से हमको क्या करना है, क्या प्रिंट देना है, नहीं, बस मोबाइल में गेम खेलने लग जाते हैं और गार्जियन भी वहाँ पर ध्यान नहीं देते और नुकसान आपका हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अभी पीसी स्क्रीन पर चलते हैं और दिखाते हैं किस तरीके से मेधा सॉफ्ट के वेबसाइट पर आप चेक कर सकेंगे अपने बच्चे का डिटेल्स। आइए चलते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ये वाला medhasoft.bih.nic.in का वेबसाइट मिल जाएगा। आप link पर क्लिक करेंगे, डायरेक्टली यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं student details entry of class 1 से लेकर 12वीं तक, यानी कक्षा 1 से 12 के छात्रों का डिटेल्स एंट्री यहाँ पर मौजूद है। इसमें आपका है तो समझ लीजिए आपके बच्चे के खाते में पैसा आएगा। अगर एंट्री गलत है तो भी आपको सुधार करवाना है, एंट्री नहीं है तो भी आपको यहाँ पर अपलोड करवाना है स्कूल जा करके, ठीक है। चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो आपके सामने इंटरफेस होगा वो ऐसा होगा। शैक्षणिक वर्ष 2022-23 सभी विद्यालयों को सूचित किया जाता है कि वे विद्यालय के समस्त विद्यार्थियों की उपस्थिति मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर दर्ज कराएं, जिसका यहाँ पर सभी विद्यालयों को सूचित किया जाता है कि 31/8/2022 से शैक्षिक सत्र 2022-23 में नए नामांकित एवं छूटे हुए छात्र छात्राओं के आंकड़ों की एंट्री की सुविधा प्रदान कर दिया गया है। अभी तक जिलों में जितने भी नए नामांकित एवं छूटे हुए छात्र छात्राएं हैं उनकी एंट्री मेधा सॉफ्ट पोर्टल में दिनांक 15/11/2022 तक अनिवार्य रूप से कर ली जाए। तो आज हो गया कितना तारीख है, 11 तारीख, और यहाँ पर आपको 15 तारीख का समय दिया गया है। ठीक है, तो जल्द से जल्द अपना करवा लीजिएगा, चूकिएगा मत। पेमेंट स्टेटस पर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, अपना ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे, अपना स्कूल सेलेक्ट करेंगे, अपना क्लास सेलेक्ट करेंगे, अपना सेक्शन जो है वो सेलेक्ट करेंगे और अकाउंट नंबर डालेंगे, सो पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको नो रिकॉर्ड देखने को मिलता है, तो समझ लीजिए आपका रिकॉर्ड अभी तक दर्ज नहीं है। आप जाइए काइंडली जल्दी से जल्दी अपना स्कूल में और जा करके कहिए कि भैया मेधा सॉफ्ट पर हमारा जो डिटेल्स है वो नहीं शो कर रहा है, तो वो अपडेट करके चढ़ा देंगे। हालांकि स्कूल को भी ये कहा गया है कि वो चढ़ा दें, लेकिन आप याद दिला देंगे तो और अच्छी बात है। चलिए अब दूसरा हम डिटेल्स चेक करके आपको बताते हैं। जैसा कि हमने एक डिटेल्स और यहाँ पर चेक करा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो डिटेल्स है वो एंट्री किया गया है। आप देख सकते हैं दो पैसा आया है और दोनों का पेमेंट डन हो चुका है यहाँ पर जो दिख रहा है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो अपना डिटेल्स है, जो आपका डेटा है वो आपको यहाँ पर दिखना चाहिए। आपका अकाउंट नंबर के साथ साथ आपका IFSC code वगैरह, नाम वगैरह सब कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप समझिए कि आपका सही है। ठीक है, यहाँ पर मेधा सॉफ्ट में आपका एंट्री है। अगर मेधा सॉफ्ट में एंट्री नहीं है तो जाकर के स्कूल में कह करके बजाबते मास्टर से कि हाँ भैया आप चढ़ाइए, आपका काम है, 15 तक आपको चढ़ाने के लिए कहा गया है, आप वहां से जरूर करवाइए। ठीक है, नहीं तो फिर आपका इसी में लापरवाही में पैसा रह जाएगा और पैसा आपके बच्चे के खाते में नहीं आएगा। ठीक है, तो इसमें मेधा सॉफ्ट वाले में जरूर से आप कह करके एंट्री करवाइए। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी एक फ्रेश टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुद अपने परिवार का ख्याल रखिए। Good bye, take care.